फिर से मृत्यु के ऊपर ही है कि आम ज़िंदगी में जीवन के ऊपर जैसे बोला जाता है कि जीवन आनंद है या जीवन ये है, पर मृत्यु की कोई बात इसमें कोई आती नहीं है कि जैसे आध्यात्मिकता में भी आप देखें लोगों, ज़्यादा मृत्यु के ऊपर कुछ चर्चा नहीं है कि ऐसा किसी पे आजकल मोटिवेशन भी देख रहे हैं या कहीं भी है, कहीं भी कोई जगह मृत्यु के प्रति कोई बात या कुछ भी उसका ऐसा दिखाया नहीं जा रहा है कि वास्तविकता से कैसे उससे।
डरे हुए हैं ना, जो असली थे उन्होंने तो सौ बार मौत की बात करी। यहाँ साखी ग्रंथ रखा है कबीर साहब का, उसमें काल को अंग है पूरा। काल को लेकर के दो चार साखियां, दो चार दोहे नहीं है, काल का पूरा एक अध्याय है जिसमें मात्र काल की और मृत्यु की ही बात है। गुरु ग्रंथ साहिब उठाइए, उसमें बार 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 मृत्यु की बात है। जीसस का जीवन देखिए, उस जीवन का शिखर ही है मृत्यु का उनका सहर्ष वरण। आज अगर आप पाएं कि अध्यात्म में जो लोग हैं वो मृत्यु की बात करने से घबरा रहे हैं, तो बात बस यही है कि वो घबराए हुए हैं। जो घबराएगा वो कतराएगा। वो कहते हैं जीवन आनंद है। जो जीवन मृत्यु से समाप्त हो जाने वाला है वो आनंद कैसे हो सकता है? जिस जीवन को आनंद बताया गया है वो भौतिक नहीं आत्मिक जीवन है। भौतिक जीवन तो कष्ट से परिपूर्ण है। आनंद है वो जीवन जो न कभी शुरू होता है न कभी खत्म होता है। ये जिसको आप कहते हैं जिंदा होना, इस जिंदगी में आनंद हो ही नहीं सकता। हम तो जिंदगी इसको समझते हैं ना कि एक आदमी है, चल फिर रहा है, सांस ले रहा है, खाना पीना खा रहा है, तो उसको कह देते हैं जिंदा है। इसमें नहीं आनंद हो सकता। जिस जीवन में आनंद है वो वो जीवन है जो कभी शुरू ही नहीं होता। वो उस जीव के लिए है जो कभी जन्म ही नहीं लेता। वो उस जीव के लिए है जिसकी कोई मृत्यु नहीं।
समझ रहे हैं? सच्चे गुरु की पहचान ये होगी कि वो बार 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 आपको जीवन की निस्सारता से परिचित कराएगा और आपका ध्यान मृत्यु की ओर खींचेगा बार बार। और झूठे वक्ताओं की पहचान ये है कि वो मौत से बहुत कतराएँगे, मौत से बहुत खौफ खाएँगे, मौत के बारे में कुछ बोलेंगे ही नहीं, मौत की बात ही नहीं करेंगे। बार बार यही कहेंगे कि लेट्स मेक लाइफ ब्यूटीफुल। वो कभी बताएँगे ही नहीं लाइफ माने क्या। हाँ, लाइफ शब्द का इस्तेमाल बार बार करेंगे, जीवन जीवन करेंगे, जीवन क्या है कभी नहीं बताएँगे, क्योंकि उनके अनुसार जीवन है ही ये हाड़ मांस के पुतले का गतिशील होना। उनके जीवन की परिभाषा ही यही है, हाड़ मांस का पुतला चल रहा है तो लाइफ। और वो बार बार कहेंगे लाइफ वेलबींग, लाइफ वेलबींग, पर कभी बताएँगे नहीं कि लाइफ क्या, लाइफ माने क्या। उनके अनुसार लाइफ यही है, प्रकृति, इसको वो लाइफ समझते हैं। हम्म? और आपने बात करी उनकी जो मोटिवेशनल बातें करते हैं, उनके लिए तो बहुत ज़रूरी है कि वो आपको याद ही ना आने दे कि मरोगे। वो तो आपके अहंकार को बिल्कुल झाड़ पे चढ़ा देना चाहते हैं। और मौत का तथ्य जब सामने आता है तो अहंकार चित्त मुँह के बल गिरता है धूल में। तो आपको तो मौत याद भी आ रही होगी तो कहेंगे नहीं नहीं मौत वौत कुछ नहीं, तू जिंदा रहेगा, तू आगे बढ़, बस तू भाग मिल्खा, कर सकते हो, तुम कर सकते हो, तुम बढ़ो तो, तुम इरादा तो करो, तुम कर सकते हो। अहंकार और सुनना क्या चाहता है, यही तो। हाँ कर सकते हैं, हम भी कर सकते हैं। खास तौर पे जवान लोगों को पकड़ लो, उनमें तो राजसिकता वैसे ही बहुत चढ़ी रहती है और उनके इरादे भी बहुत कुछ पाने के होते हैं। अब जो पाने निकले थे वहां चाटा खा के आए हैं, फिर सामने मिल गए मोटिवेशन गुरु, वो बोलेंगे नहीं तुम कर सकते हो, कमर कस लो, तुम कर सकते हो। वो फिर जाएगा। अब करने क्या गया है, करने गया है कोई गलीज काम ही, उसको वो कभी नहीं बताएँगे कि क्या करने योग्य है, बस ये कहते रहेंगे तुम जो कुछ भी करना चाहो तुम वो कर सकते हो। वो इस प्रश्न को छेड़ेंगे ही नहीं कि जीवन का लक्ष्य क्या है, अतः प्रतिपल क्या कर्म है जो करने योग्य है, इसकी बात ही नहीं करेंगे, क्योंकि ये बात करने के लिए गुरु में भी कुछ पात्रता होनी चाहिए। खुद समझ में आया हो जीवन में क्या करने लायक है तब तो दूसरों को बताए ना जीवन में क्या करने लायक है। वो बस ये बताते हैं कि तुम्हें जो कुछ भी करना है यू कैन डू इट.
अब प्रश्न ये नहीं है कि वो इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं, प्रश्न ये है कि आप ये सब बातें सुन क्यों रहे हैं। हर समय में हर तरह के लोग हुए हैं, उन्हें हक है अपने तल की बात करने का, पर आपको भी तो हक है ना कि उनकी बात न सुने। आप काहे सुन जाते हैं?